कि नमस्कार दोस्तों सौगते आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चानल में आज हम देखने वाले एक ग्रेड परसनलिटी के बाहरे में और आज की ग्रेड परसनलिटी है नम्बी नारायनन ठीक है जो की इसरू की जो है साइंटिस्त थे ठीक है इंडियन एरोस्पेस इंजि योगदान दिया है विकास इंजिन बनाके ठीक है तो चलिए चलते आगे और काफ यह परसनलिटी रही है यह रॉकेट रिमुवी जो है यह जो है अभी रिलिज हो चुका है ठीक है तो इसलिए न्यूज में है ठीक है तो नम्बी नारायन जो थे यह एरोस्पेस इंजिनेर थे ठीक है और इन्होंने इस रों में वर्क किया था ठीक है और इनको पद्मभूशन जो है यह थर्ड हाइस सिविलेंड अवर्ड जो है गवर्मेंट ऑप इंडिया दवराद 2019 में दिया गया है ठीक है और आगे चलते है तो इंस्ट्रुमेंटल इन डेवलोपिंग विकास इंजिन डाट वुड बी जूज फोर दो फर्स्ट पिए सेल भी डाट इंडिया लॉंच फिक है पिसल वे में विकास इंजिन को यूस किया गया है तो यह विकास इंजिन काफी पावर्फुल है तिक और यह डेवलोप किसके दारा किया गया है यस नंभिणा राएन ठीक है चलें चलते आगे तो इन्होंने जो है कि इंच diff становится को आपे इस रो में is Count that नमिनारायन क्राइजीनिक डीजिने के इंचात कि क्राइजनिक का मिनिंग क्या होता है तो ओ टेंपरिचर पे जो है ये प्रोडक्शन और behavior materials का ठीक है जो भी materials cryogenic engine भी यूज किया जाता है उसका low temperature में behavior कैसा है इसका जो study है यह cryogenic तब में किया जाता है फिर physics की तब में इसको cryogenic कहा जाता है ठीक है the first engine ने विकास वॉज टेस्टेस्ट सक्सेस्पिले में 1985 1985 में विकास इंजिन जो था यह नम्बी नारायन के द्वारा सक्सेस्पिले टेस्टेट किया गया 1985 में यह भी आप अच्छे से यादर हो इनकी अर्ली लाइप के बारे में देखते हैं बॉर्ड इनका जनम जो हुआ था यह था फ़ल्ट इसपन अगर दगाया 2019 में आगे चलते हैं इनकी करियर के बारे में ठीक है करियर का सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है और इसी से इनकी लाइफ का जो तर्णिंग पॉइंट है यह करियर में ही इनके आता है विसरों में आता है ठीक है 1992 बात करते है स्टडीस कौन से मेंगनिकल इ और इनको जो पुस्टिंग दावों का था था थुम्बा एक्वेटर रॉकेट लॉचिंग स्टेशन ठीक है वहां पर टेक्निकल असिस्टन करके और काम कर रहे थे अन्य उफिछ था यह लिक्वेट प्रप्रेशन की बाद यहां पर खाली आगे चलते हैं इंडिया अब अब पडाई करके यह वापस आया इंडिया तो इनकी एक्सपरडाइज गिसमे ती लिक्वेट प्रपेर्शन ठीक है और सब के समय में हमारा जो अब नौ इंडियन रॉ होता है ठीक है तो उस पे ही डिपेड्डेंट थी हमारी रोकेट रेंडियान जो इस रो था उस पे डिपेंड दा लेकिन लिकुट प्रोपर्श्ट्शन चेज्ट टेकनलोजी तो जो एक्सपर्टाइस था यह किनों ने लाया नंभी नारायन ने इसको इंडिया में लाया ठी ठीक है अब उनकी एक उनकी आटोग्राफिय है ठीक है तो कुन से है अर्मा कालूड ब्रह्मना पदम ऐसा उनका आटोग्राफिय ठीक है तो उसमें उन्होंने लिखा है कि यह है एजुकरेट सारा भाई रियोकरम सारा भाई ठीक ओना लिक्विट प्रोपल्शन टेकलोजी त आता है नम्भी नारायनन को ठीक है तो 1992 इंडिया साइन अर्रेजमेंट यहां पर आता है टर्निंग पॉइंट यहां पर पूरी जो मतलब सीदी जो चल रहे थी इस रुखी गाड़ी यहां पर रुख गई क्यों रुख गई इन 1992 इंडिया साइन एग्रिमेंट उते रश्य गई पॉरडंसफर of टेक्नलोजी उप ट्रांसफर करने तो इस समय क्या हुआ जो कर लिएंजन था ठीक है तो यह चो तो रुषया ने जब यह एग्रेमेट साइड गया तो अमेरिका और फ्रांस ने रशा के उपर दबाऊड़ाना चलो गया कि आप इंडिया को यह टेक्नलोजी ट्रांसपर मत करो टो यह सब चीजे वहां पर हुई 1992 में तो फिर इसमें फिर सेट ले हुआ ठीक है watch और ट्रांसपर फिर एग्रेमेड़ूड भी साइन हुआ एक ठीक है वहाँ पर इनका agreement भी sign हुआ लेकिन यह successful नहीं हो पाया ठीक है 1992 की यह बात है ठीक है क्योंकि यहाँ पर loss किसका हो रहा था अमेरिका का इसमें loss था क्योंकि हम technology जो है उनसे लेते थे उनको जो financially था उनको फायदा हो रहा था अमेरिका को तो इसलिए वह दबाव डाल रहे थे रहशा के ओपर कि आप इस इनको यह technology आपर ना कुरूना है तो हम आप पर शांशन लगा देंगे तो अब यह आता है ठीक है इस पॉनेच इन October 1994 दूरिंग विसा वेरिपिकर शान यह कहां से आता है अब यह कुछ लोग कहता है कि यह अमेरिका का चाव थी ठीक है अमेरिका नहीं कुछ पैलिटिशन थे केरला के उनको अपने जाल में लाके ठीक है वहां के पूलिस चोती केरला पूलिस उनको कुछ प्लान करके यह नम्मिनाराण को फसा ऐसा भी कहा जाता है अब कितने सच्चा ही यह पता नहीं ठीक है लेकिन क्या हुआ है हम देख लेते इन October 1994 द लेकिन शिर्वानन्तपुरम ठीक है पोलिस फाउंड एक्स्पाइशन अप्दे टू माल्दिवन ओमन वहां पर पकड़े गई ठीक है विसा वेरिफिक्शन के दावरा एक थी मरियान रशिदा और दूसरेत की पोजिया हसन ठीक है तो इनको पकड़ा गया तो इनके पास जो माल्दिव की थी वहां से इनका कनेक्शन और साथ ही साथ इस रोगे कुछ साइन्टिस्ट से इनका कनेक्शन मिला तो फिर यहां से यह टॉपिक चालो हुआ 1994 जास्विसी वाला कान ठीक है तो इसमें इस रोगे कुछ साइन्टिस्ट को पकड़ा गया इसमें नम्बीन हम और यह backup छैल भी जाना पड़ा अई एसर चीज्जें भोती रही होती रेसी रही लेकिन फाइनली कुछ प्रूह नहीं हुआ ठीक है आई बीने भी चेकिंग कहा न भी जो केला पूलिस थी इन्होंने भी अपना इन्विस्टिकेशन किया आई भी कभी इन्विस्टिकेशन हुआ फाइनली 1996 में चार साल बात थे चार साल है 94 दो साल बात सोरी तो सी बैस सब्मिटेट अ क्लोजर रिपोर्ट सेइंग दाट देर वास नो इस पॉनिच एंड एसा कुछ नहीं है ऐसा कोई जाशनी नहीं है और ये खाली एक टॉर्चर है कि ठेक है तो ये का रिपोर्ट आया उसके पास सुप्रीम कोर्ट ने वह डेक्लेयर किया RAM नॉट यल्टी इन 1998 वे ठेक है नाइन निए नाईटी सु अफ्ट्टिय बात सुप्रेंड के हैं उन् नहीं है तो यह सब कि लियर हो गया यहां ठीक है 1994-1998 यह मनोच चार साल पकड़ा लो और 96 1996 में भी सिवैने इनको फिर भी केला गोवर्मेंट अभी भी मांने रही थी केला गोवर्मेंट को अभी भी पकड़ के बैटी थी कि नहीं किरला फुलिस ने अभी फिर से यह उन्होंने अपिल की कि नहीं मतलब मान नहीं रहते शीबे का रिपोर्टों फिर फिर सुप्रीम कोट ने उन्होंने 1998 में इनको डिकलियर कर दिया कि कि यहां तक हो गया अभी है इद्दत का सवाल था ठीक है इसरो स्पाइडल डाट टूर्ड आउट टूब फेक ठीक है तो इसको जो इसरो स्कांडल था यह पूरे तरहीं से फिक साबित हुआ लेकिन जो इसरो की जो गाड़ी थी हमारा विकास इंजिन बना उसके बाद हम जो इंजिन पर काम कर रहे थे जो इसरो जो तेली से अगर ग्रो हो रहा था उसको एक जो है एक रेश्ट्रिक्शन आ गया इस स्कैंडल की वाज़े से और इस स्कैंडल और फेक साबित हुआ लास्ट में ठीक है तो यह सब चीज़े यहां पर हुआ यह सब होने के बाद जो रि रिस्पेक्ट थी यह तो मतलब इसमें चली गए यह सब चीज़ों में गवर्मेंट का पता नहीं यह कौन सी चीज थी मतलब क्यों लोगों ने ऐसा किया जो एक अच्छे साइंटिस्ट थे जो दिश के लिए कुछ करना चाहते थे लेकिन गवर्मेंट दोरा या फिर कुछ कुछ लोगों के दौरा उनको जो है एक स्कैंडल में फसाया गया और लास्ट में जो है यह फिक साबित हुआ जो कि ऐसा कुछ कैंडल नहीं था तो फिर अब क्या हुआ दो नाशनल हुमन राइट कमिशन दोजार एक में इन्होंने क्या किया ओर्डर्ट क्या गवर्मेंट जो थी कि उनको एक तरम देश दुरूई भी घुशित किया था तो यह सब उनका जो रिकरी थी यह होने के लिए पैसों से तभे रिकरी यह फोगा ने फिर भी जो लुमन राइट कमिशन था नाशनल हुमन राइट कमिशन उनने करला गवर्मेंट को कि आप इसको इनको एक सब्सक्राइब करें तो यह तो चीज़ थी ठीक है और यह थी उन्होंने और क्या था कर रहे है ठीक है तो सब्सक्राइब और 2012 में पिर्टेन लेक का ओडर के लायकोट ने उनको दिया ठीक है और 14th April 2021 अब सुप्रेम कोड़ अब दोजार इकेस देखे कहां तक टॉपिक आया है ह। मतलब 1992 से शुरू था 2021 तक पहुचा तो सुप्रेम कोड़ अप इंडिया ओडर्ड और सीबिया फ्रोब इंटू इन्वाल्मेंट ऑप पॉलिस ओपिशर इनकोंस्पिरेसी ठीक है तो जो यह पुरा कांड हुआ जासुषी कांड इसमें कोन है क्यों फसाया गया नमिना रहनन को ठीक है और इसमें कौन से कौन से पॉलिस ओपिसर इन्वाल्ट है किरला गवर्मेंट भी इसमें इन्वाल्ट है क्या यह सब चीज़ें चेक करने के लिए सुप्रेम कोड़ने ओडर्ड किया 14 अप्रिल दोजार इसको तो यहां तक यह टोपिक पड़ा ठीक है और 2019 में जो था चबिस जन्यव पीच में लोग क्यों आते हैं क्यों उसको रोकते हैं एक तो देश का नुकसान तो हुआ हुआ है तालों का परसनल नुकसान कितना हुआ एक देश दुरूभी गोजित कर दिया उस विक्ति को तो यह सब चीज़ें नहीं होना चाहिए फिर भी लोग पता नहीं है कुछ फा यह उसके उपर भी ठीक है दाफेश कोट इस अल्सों कुष्ट्रेट देड़ रेटाइड सुप्रेम पोड जर्ज डी के चेंट टू इन्कॉर इंटो रोल और ऑपेश्यर ऑप केरला पोलिस इन अरेश्ट ऑप नारान ठीक है तो यह भी जो हां यही बात है सुप्रेम इसका कुछ रोल है इसमें तो क्या है उसको inquiry बिठाए जाए उस प्याज़ा जाए और जो इसमें दोशिये हैं उनको दोश मतलब उनको सजा दे दिया ठीक है क्योंकि नंबीन आरान ने जो भूगता है या पूरा देश ने भूगता है ऐसे भी हम कह सकते हैं ठीक है क्योंक तो यह जो फिल्म है जो रॉकेट्री फिल्म जो आ रही है यह किसके द्वारा है यह डारेक्ट किये है आर मादोहन द्वारा ठीक है को डारेक्टेड बाद प्रकाश से यह फिल्म हो चुके आप इसो जाके देख भी सकते है ठीक है तो थांक्स वोचिंग यहां भी हमारा लेक्जर खतम होता है तो चैनल को अगर अच्छा लगा आपको तो सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर करना तो बिल्कुल बूले जय जय भारत